एक्सर का घ्यान होना बहुत आबश्यक है एक्सर की आबसकता जब होती है जब हमारे सीने में वह सी अनेक समस्व impossij जैसे कि नीमो थोरा एक्स नीमोनिया काडियोनुमा और लंग कैंसर इत्यादी ही जो होते हैं तो ये हमें इंहां जबी होना आवस्य क содr पहले तो हमें सामाने एक्सेर का पता होना चाहिए थीक है जैसे लंग का इंसर या पर पर कोई ही इंजिring होती तब भी में पहचाण सकते होलन्ग में क्या कैक दिखाई पड़ता है थौह बताता हूं तो सामाने एक्सरा सामाने एक्सरी का ग्यान बहुत आवस्यक है फिर ही हम जो एक्सरी का पता लगा पाएंगे इसमें क्या समस्या है तो मैं एक एक्सरा लेके दिखाता हूं आपको उसमें क्या क्या दिखाई पड़ता है तो पहली बात तो उसमें CP एंगल बहुत जरूरी होते ह यह प्लूरल इफ्यूजन तो इसमें बात करें कि इसके CP एंगल देख सकते हो इस वाले में जो है राइट वाले में देखो नहीं है इस वाले में लेफ्ट वाले में दिखाई पड़ रहा है तो CP एंगल अगर सामाने नहीं होते हैं अगर CP एंगल दिखाई नहीं पड़ते है तो यह pillural effusion कहलाता है जो कि इसके CP एंगल नहीं होते हैं तो CP एंगल भी जो है समाने होना चाहिए तब अगर CP एंगल नहीं है तो आप चाहिए तो आप चाहिए पिलूरल effusion है फिर मैं एक और एक्सरा लेके दिखाता हूं इसमें pneumonia इस एक्सरे में आपको देख रहोगा हमको हाट भी दखाई पड़ता थो अपर रभी यहाँ पर देख सकते ङहां निचर लनव जो होती है उसके नीचे यहां पर दिखाई पड़ता अब एक होता है नियुमोत्र थो समझेस जब यह मतलब किसी लंग में ज्यादा ब्लैका आदरी जैसे यहां देख सकते हो कि लि तो इधर जो है निमो थोरेक्स है तो एक एकसरे में आपको लेकर दिखाऊंगा जो सामाने मतलब कुछ समश्या होती है अब यहां पर बात आती है कार्डियो मगैली कार्डियों मगैली क्या होता है वहम आपको बताता हूं कार्डियो मगेली में हार्ट का सेप जो है तोड़ा सा जो देखो इनकरी जो के बढ़ जाता है नार्मल से अश्मानने हो जाता है तो यह इसमें हार्ट का से बढ़ जाता है तो कार्डियो मगेली इसका नाम ही कार्डियो मगेली रखा है कार्डियो मगेली तो यहाद हो क्यांसरा लेके दिखाते हैं जिसमें कि आपको यहांपर एक हलका सा गोल गोल गेरा सा देख रहा होगा लंग के बीच में लेफ्ट लंग बीच में यह है cancer का निशान ठीक है इसमें कोई का Acts इंचर है लंग cancer है तो यह स्पोर्ट जो दर साता है कि इसमें कोई कैंसर है और अगर यह कैंसर है यह समझ जाना चाहिए कि इसमें कोई कैंसर है टीवी बगारा भी होती ही वह आपको एक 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 सरस अब दिखाऊंगा वीडियो को देखते रहो और लाइक भी कर दो भाई और चैनलों को से स्टार्ट होती है तो देख सकते हो मतलब यह डौट डौट से नजर आ रहे हैं यह टीवी के ही निसान है एक सरे में कितना ज्यादा यह टीवी का निशान है बहुत ज्यादा है वीडियो को लाइक कीज़ी चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और यह जो टीवी के देख लीजी plaus від ऊपर वालेलेफ्ट और राइट दोनों लंग में आ ठीक है तो यहीं से कोई बोन मेंutedीवी वह सकती है यह कोई गैसक्रों यह कहीं भी जा सकती है टीवेन टीवी भी हो सकती किए हई सांस के दवादर सारीर में कहीं भी जा सकती है एक एक सरें और है इसमें आपको क्या के नाजर ध्यान से देखिएगा हमें सामान्य अक्सरा जूह आपको इतने आक्सरा दिखाए इस सारी समया बताई में आप देखियेगा कि इसमें नहीं ठाना मिल यह सुष्रेत कैसे देखा चाहें घुल और रखिया Xичесcular, Xicaray दिखायाते, सारे तरीकी XIV दिखायाते, और आप brush, अगर mission देखना चाहते हैं, कोई अगर मतलब महीला हाई, system में कुछ SM invited मिन०्धी आँए, तो आप देख सकते हैं, 정ijn का भी shape जो है, दोनों left और right side में, लंग के दिखा रहा है तो इस तन में अगर कोई cancer या tumor बगारा कुछ भी होता है तो इस तन का भी यहां से पता लग सकता है अगर एक्सरे में नहीं होता तो और भी कुछ करा लेते हैं वहाँ पर अब यहां पर उपर इस्टरंडम होती है रिप्स होती है अगर को फ्रेक्चर होता है तो रिप्स भी होती है दोको दोनों साइड में तो यह रिप्स भी पता लग जाता है अगर कोई समस्या होती तो यसी के द्वारा अच्छा ट्रीटमेंट दिया जाता है अगर हम रिपोर्ट अगर अच्छे से चेक कर लियाती है तो समस्या आटोमेटिकली उसकी दवाई भी अच्छी मिल जाती है सारा कुछ रिपोर्ट ही ठीक पहचानना बहुत जरूरी है डियागनोस्किस करना इसलिए आमतोर पर एक्सरे का घ्यान होना बहुत आवस्यक है मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है एक्सरे को पर हेल्थ से फिजियो तेरपी से जुड़ी तो आप लिंक डिस्क्रप्शन में एंड स्क्रीन आई बटन पर देख सकते हो मैं हेल्थ से जुड़ी वीडियो बनाता रहता हूं हमारे चैनलों को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए नोटिपे के सनलों को आउन कीजिए चलते हैं मिलते हैं नेगी